ओके, तो अभी तक हमने पढ़ा था जो chemical properties of the metals के मेटल के दो रिएक्शंस को हमने अभी तक पढ़ा। फर्स्ट हमने पढ़ा था कि कोई भी मेटल लो आप, मेटल कोई भी हो उसको जब हम ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन कराते हैं तो मेटल ऑक्साइड बनाता है। वो मेटल ऑक्साइड यहाँ पे बनाता है Na2O यहाँ पे बनेगा। तो ये पहली रिएक्शन हमने पढ़ा। इसके बाद दूसरा हमने पढ़ा कि जब भी मेटल जो है उसको आप वाटर के साथ रिएक्शन कराओगे, वाटर के साथ रिएक्शन करने के बाद वो मेटल हाइड्रोक्साइड बनाता है। एक मेटल हाइड्रोक्साइड यहाँ पे NaOH बनता है, प्लस उसके साथ साथ हाइड्रोजन गैस भी प्रोड्यूस होता है। तो ये दो रिएक्शंस को अभी तक हमने पढ़ा हुआ है। सो आज हम तीसरा रिएक्शन भी देखेंगे, लेकिन यहाँ पे कुछ, अम, स्टूडेंट्स अभी ज्वाइन हो रहे हैं, वेटिंग कोई फातिमा, ओके ठीक है। तो अभी तक ये तीन रिएक्शंस को, दो रिएक्शंस को हमने देखा, दो chemical properties of the metals हमने देखा। तो याद रखना आपको, जब भी मेटल, अ, ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करेगा तो मेटल ऑक्साइड बनाता है। कोई भी मेटल लो आप, फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैग्नीशियम मैंने लिया, ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन कराया तो ये मै-, मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाएगा, तो ये मेटल ऑक्साइड है। पहली रिएक्शन हमने ये पढ़ी। दूसरा हमने केमिकल प्रॉपर्टी पढ़ा कि जब भी आप मेटल को वाटर के साथ रिएक्शन कराओगे तो वो मेटल हाइड्रोक्साइड बनाता है, मेटल हाइड्रोक्साइड बनाता है, प्लस उसके साथ साथ हाइड्रोजन गैस भी प्रोड्यूस होता है। तो ये दे-, दो रिएक्शंस को हमने अभी तक पढ़ा है। तो आज हम तीसरी केमिकल प्रॉपर्टी को पढ़ेंगे। तीसरी केमिकल प्रॉपर्टी जो मेटल की है, तो याद रखना है सभी को, ये जो है ये फिजिकल प्रॉपर्टीज नहीं है, ये सारे जो हमने पढ़ा अभी तक ये केमिकल प्रॉपर्टीज है कि केमिकली मेटल किसके साथ रिएक्शन करता है, मेटल किस किस के साथ कंबाइन करके क्या प्रोडक्ट बनाता है। तो दो रिएक्शंस को हमने देखा अभी तक। एक तो हमने पहली वाली ये रिएक्शन देखी जो कि मेटल जब भी आता है, जब भी वो ऑक्सीजन के साथ कंबाइन करता है, कोई ज्वाइन हो रहा है अभी सीरत, ओके, तो मेटल जब भी, अ, ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करेगा तो वो मेटल ऑक्साइड बनाएगा, मेटल कोई भी हो तो वो मेटल ऑक्साइड उस टाइम बनाएगा। दूसरा रिएक्शन हमने पढ़ा ये कि जब भी मेटल जो है वो वाटर के साथ रिएक्शन करता है तो वो मेटल हाइड्रोक्साइड बनाता है और उसके साथ साथ हाइड्रोजन गैस भी प्रोड्यूस होता है। तो यो, ये दो रिएक्शंस को हमने अभी तक पढ़ा। <clears throat> इसमें बहुत सारे एग्जांपल्स मैंने बताए हुए हैं, इनको हमने बताया हुआ है। नाउ तीसरी रिएक्शन,
हेलो।
अस्सलाम वालेकुम सर। बस विश्वास क्या सर। <coughs> चलो ओके, तो तीसरी रिएक्शन जो तीसरा केमिकल प्रॉपर्टी है, तीसरी केमिकल प्रॉपर्टी मेटल्स की, अब हमने देखना है रिएक्शन ऑफ मेटल। <coughs> with dilute acids. तो ये तीसरी रिएक्शन है, ये आप नोट हेडिंग पे लिखेंगे कि तीसरी chemical property reaction of metals with dilute acids. Dilute acids क्या होता है ये मैं पहले बताऊँगा आपको। एसिड्स जो है बहुत सारे टाइप्स के होता है, इसमें कंसंट्रेटेड होता है, डाइल्यूट होता है, ऑर्गेनिक होता है, इनऑर्गेनिक होते हैं, ये सारे एसिड्स होते हैं। लेकिन यहाँ पे डाइल्यूट क्या है ये आपको देखना है। सो, तीसरा केमिकल प्रॉपर्टी यही है कि reaction of metal with dilute acid, with dilute acids, ठीक है, ये हम देखेंगे डाइल्यूट एसिड क्या होता है, मेटल डाइल्यूट एसिड के साथ क्या बनाता है वो भी बताएँगे। पहले डाइल्यूट आपको समझना है, सभी ये हेडिंग लिखेंगे जो भी रफ आपके सामने होंगे, तो उस पर आप ये तीसरा केमिकल प्रॉपर्टी यही है, reaction of metal with dilute acids. अब देखो डाइल्यूट एसिड्स क्या होते हैं। डाइल्यूट एसिड्स जो है, एसिड हमारे पास बहुत सारे होते हैं, एक हो गया कंसंट्रेटेड एसिड। कंसंट्रेटेड एसिड हो गया वो एसिड जिसके साथ वाटर बिल्कुल कम होता है, वाटर कम होता है, वो ज्यादातर बहुत ज्यादा डेंजरस होता है। फॉर एग्जांपल ये एक एसिड है H two S O four, sulphuric acid, king of the acid, ठीक है। ये वाला जो हम कंसंट्रेटेड उस वक्त होता है जब इसके साथ वाटर कम होगा, बिल्कुल कम होगा, तो वो कंसंट्रेटेड होता है। और कंसंट्रेटेड एसिड हमेशा बहुत ज्यादा डेंजरस होता है। कंसंट्रेटेड एसिड्स जो है वो डेंजरस होते हैं रादर देन डाइल्यूट। अब डाइल्यूट क्या है? डाइल्यूट हो गया वो एसिड जो जिसके साथ वाटर ज्यादा होता है। डाइल्यूट हो गया वो एसिड जिसके साथ वाटर ज्यादा है, वाटर ज्यादा है। तो याद रखना है सभी को कि कंसंट्रेटेड हो गया जिसके साथ वाटर कम होता है, और डाइल्यूट एसिड वो एसिड होता है जिससे वाटर ज्यादा होता है, जिसके साथ वाटर ज्यादा मिलाया मिलाया हुआ होता है, उसको हम डाइल्यूट एसिड बोलते हैं। सो, अब देखिए आप इसके बाद यही रिएक्शन हमें देखनी है कि डाइल्यूट एसिड के साथ मेटल क्या बनाता है। तो चलिए पहली हेडिंग मैंने आपको बताया कि जब भी मेटल आता है, जब भी मेटल किसके साथ रिएक्शन करता है, डाइल्यूट एसिड्स के साथ। जब वो डाइल्यूट एसिड के साथ रिएक्शन करता है, मेटल जब भी डाइल्यूट एसिड के साथ मिलता है तब क्या बनाता है वो आप याद रखेंगे। तब वो साल्ट बनाता है, एक तो साल्ट बनाता है प्लस हाइड्रोजन गैस। तीसरी रिएक्शन, तीसरा इंपॉर्टेंट रिएक्शन यही है केमिकल प्रॉपर्टी मेटल्स की, कि मेटल जब भी डाइल्यूट एसिड के साथ रिएक्ट करता है तो डाइल्यूट एसिड के साथ मेटल रिएक्ट करने के बाद एक तो साल्ट बनाता है, दूसरा हाइड्रोजन गैस बनाता है। तो ये आप याद रखेंगे, इन रिएक्शंस को आप याद रखेंगे। तीसरी रिएक्शन, अब मैं इसके बाद एग्जांपल भी बताऊँगा कि कौन सा एग्जांपल है।
हेडिंग में सभी लिखेंगे कि मेटल्स जब रिएक्ट करते हैं डाइल्यूट एसिड्स के साथ तब वो साल्ट बनाते हैं और हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस होता है। तो मैं यहाँ पे एक एग्जांपल यहाँ पे लिखूँगा, एग्जांपल लेंगे हम, एक मेटल में लेता हूँ एन ए, जिसका ये सिंबल होता है सोडियम का। सोडियम को, sir join me, I am joining from another phone. Okay, यहाँ पे एन ए मैंने लिया, इसको मैंने एच सी एल के साथ कंबाइन किया, ये एक डाइल्यूट एसिड मैंने लिया, एक मेटल को हमने डाइल्यूट एसिड के साथ रिएक्शन कराया, तो अब क्या बनेगा? अब तो यहाँ पे मैंने बनाया हुआ है, एक तो साल्ट बनेगा, दूसरा हाइड्रोजन गैस बनेगा। तो साल्ट क्या बनेगा? ये एन ए आएगा, ये इस सी एल के साथ कंबाइन करके एन ए सी एल बनाएगा, एक तो एन ए सी एल बनेगा प्लस ये हाइड्रोजन गैस यहाँ बाहर आके हाइड्रोजन गैस बनेगा एच टू। तो ये याद रखेंगे आप तीसरी chemical properties of the metals कि जब भी मेटल रिएक्शन करता है, मेटल जब भी आता है डाइल्यूट एसिड के साथ रिएक्शन करता है तो वो उस वक्त साल्ट बनाता है और हाइड्रोजन गैस बनाता है। ये याद रखिएगा सभी। तीसरी केमिकल प्रॉपर्टी यहाँ पे हमने देखी है कि मेटल्स जो है वो रिएक्शन करके डाइल्यूट एसिड्स के साथ रिएक्शन करके एक तो साल्ट बनाता है, दूसरा हाइड्रोजन गैस बनाता है। ठीक है, तो यहाँ पे जो ज्वाइनिंग हो रहा है वो उसको मैंने इंटर किया अभी, तो उसको टाइम लग रहा है ज्वाइनिंग में, क्या प्रॉब्लम है पता नहीं। तो चलिए फिर से एक बार मैं फिर से तीसरी रिएक्शन को रिपीट कर रहा हूँ, तीसरी केमिकल प्रॉपर्टी को रिपीट कर रहे हैं कि reaction of metal with the dilute acid, कि जब भी मेटल किसके साथ रिएक्ट करता है, डाइल्यूट एसिड के साथ रिएक्ट करता है। डाइल्यूट एसिड क्या होता है? डाइल्यूट एसिड वो एसिड होता है जिससे ज्यादा वाटर होता है, जिसके अंदर ज्यादा वाटर मिला होता है, जिस एसिड के साथ ज्यादा वाटर हो उसको डाइल्यूट बोलते हैं। तो अब ये मेटल अगर कोई भी हमने लिया, डाइल्यूट एसिड के साथ रिएक्शन कराया तो क्या बनाता है? एक तो साल्ट बनाता है, अभी बताया, उसके बाद हाइड्रोजन गैस भी प्रोड्यूस करता है, हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस करता है। अब एग्जांपल देखो इस रिएक्शन में, एक और एग्जांपल मैंने लिया यहाँ पे, मैं मेटल लिया मैग्नीशियम, अच्छा मेटल लिया मैंने मैग्नीशियम, अब डाइल्यूट एसिड लेना है, डाइल्यूट एसिड मैंने लिया H two S O four, H two S O four जो है सल्फ्यूरिक एसिड कहलाता है, किंग ऑफ the acid बोलते हैं। अब क्या बनाएगा ये, केमिकल प्रॉपर्टी है ना मेटल की, मेटल जब भी डाइल्यूट एसिड के साथ रिएक्शन करता है तो क्या बनाएगा, साल्ट बनाएगा, हाइड्रोजन गैस बनाएगा। तो साल्ट यहाँ पे देखो क्या बनता है, यहाँ पे साल्ट बनता है M G S O four magnesium sulphate plus बनता है hydrogen gas, plus hydrogen gas यहाँ पे प्रोड्यूस हो गया। सो ये रिएक्शन जो है डाइल्यूट एसिड्स के साथ दिखाता है मेटल, कि मेटल जब भी डाइल्यूट एसिड के साथ रिएक्ट करता है तो वो साल्ट बनाता है प्लस हाइड्रोजन गैस बनाता है। सभी याद रखेंगे, यहाँ पे मेटल हमने लिया था मैग्नीशियम, मैग्नीशियम को हमने डाइल्यूट एसिड के साथ रिएक्ट कराया तो क्या बनाया, एक तो साल्ट बनाया, साल्ट क्या कौन सा था, मैग्नीशियम सल्फेट, प्लस क्या बनाया, हाइड्रोजन गैस बनाया। सो ये था तीसरा केमिकल प्रॉपर्टीज मेटल्स की। अभी तक हमने तीन केमिकल प्रॉपर्टीज को पढ़ा, तीन को आपको याद रखना है यहाँ पे बिल्कुल कंफ्यूजन्स नहीं होना चाहिए, बिल्कुल कोई भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए सभी को, सभी याद रखेंगे।